राधे राधे दोस्तों, Khushi ki rasoi में आपका स्वागत है। सो गाइस, आज हम बिना लहसुन प्याज के ग्रेवी वाली सब्जी आलू टमाटर बरी की बनाने वाले हैं, जो कि बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और एकदम यूनिक तरीके से यहाँ पर हम बनाएंगे बिल्कुल इजी रेसिपी के साथ। तो चलिए यहाँ पर देरी न करते हुए हम रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आप सब्जी को देख पा रहे हो कि किस तरीके से ये सब्जी बन करके रेडी है, कितनी ज़्यादा ये ग्रेवी दिख रही है। जितना लुक देखने में अच्छा है उतनी ही टेस्टी ये सब्जी आपको खाने में भी लगती है। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, आज से पहले आपने इस तरीके से सब्ज़ी बनाकर नहीं खाई होगी। तो यहाँ पर सरसों का तेल डालेंगे, याद रखें तेल सरसों का ही हो। और जब ये लाल हो जाए तो साथ में जीरा, मेथी और हरी मिर्च तीनों चीज़ें से हमें छौंका लगाना है। जब यह चटकने लगे तो इसमें हम बरी डाल देंगे। और बरी ऐड करने के बाद बरी को थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। फिर उसके जस्ट बाद हम इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। तो टमाटर ऐड करने के बाद इसको थोड़ा सा पहले हम चला लेंगे ताकि कोई चीज़ जले ना। और चलाने के बाद इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने से ये होगा टमाटर हमारा जल्दी गल जाएगा। और इसी के साथ हम, हम जो पहले नमक ऐड कर देते हैं ना, इससे हमारी सब्जी जल्दी से ऑब्जर्व कर लेता है सभी चीज़। जब से टमाटर गल रहा है इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो काश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए ऑप्शनल है। इसी के साथ हम सब्जी मसाला ऐड करेंगे, इसी के साथ हल्दी पाउडर, तीनों चीज़ को ऐड करके बहुत अच्छी तरीके से चला लेंगे। और चला के टमाटर को मैश कर लेना है। तो बहुत कम पैसों में अच्छी सब्ज़ी बन करके रेडी हो जाती है, बहुत टेस्टी लगती है ये सब्ज़ी खाने में। फिर हम उबले हुए आलू मीडियम साइज़ के काट करके लिए हैं। आलू को मिला करके आलू को इतना फ्राई करना है जैसे आलू लाल नहीं हो जाती, उस तरीके से हमें आलू को फ्राई कर लेना है इसी में। तो आलू को हम थोड़ी देर तक करीब पाँच छः मिनट हम इसे फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करने के बाद जो ये बेसन हमने लिया है, मात्र हमने दो चम्मच बेसन लिया है, तो उसका हम घोल बना लेंगे। तो हमने घोल बना लिया है, तो उसका कब इस्तेमाल करना है वो आपको मैं बताऊंगी। तो पहले हम आलू को अच्छी तरीके से फ्राई कर लें। और जब आलू अच्छे से फ्राई हो जाए, आप देख रहे हो कि ये फ्राई हो चुकी है, बहुत अच्छे से तेल नीचे छोड़ दिया है और आलू बहुत अच्छी तरीके से फ्राई होकर रेडी है। तो हमने जो बेसन का घोल बनाया था ना, उसे हमें ऐड कर देना है। और जो भी थोड़ा सा कटोरी में लगा उसे भी हम पानी डाल के इसमें ऐड कर देंगे। और इसमें घोल बना के तुरंत ऐड करने से ये होता है ना, नीचे जो चिपक रहा है, इससे बेसन का जो सोंधापन होता है बहुत अच्छा आता है। जब ये आलू में अच्छी तरीके से लपट जाए तो इसको हमें क्या करना है, पानी थोड़ा सा ऐड कर देना है। पानी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है, इतना ऐड करना है कि आलू से थोड़ा सा ऊपर पानी हो। ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए पका लेना है। आप एक से दो मिनट पकाओगे ना तो ये सब्ज़ी बहुत जल्दी बन करके रेडी हो जाती है। तो आप देख रहे हो बहुत अच्छे से बबल्स आ रहे हैं और सब्ज़ी हमारी रेडी भी है। तो आप देख रहे हो किस तरीके से ये पक रही है, तो कितना पकाना है वो आप देख पा रहे हो। जब बेसन का जैसे कढ़ी में वो नहीं आता फुदके, उस टाइप से ये देखिए फुदके आ रहे हैं, मैं पास से दिखाती हूँ।
तो आप देख पा रहे कितना अच्छा ग्रेवी इसका बन करके रेडी है। तो फटाफट इसे हम कर लेंगे सर्व। तो इसे हम एक कटोरी में पराठे के साथ, पूड़ी के साथ या रोटी के साथ या चावल के साथ, किसी के भी साथ खाते हैं, ये सब्ज़ी बहुत खाने में टेस्टी लगती है और एकदम यूनिक टेस्ट है इसका। तो इसमें थोड़ा सा हम देसी घी ऐड कर देंगे ऊपर से। घी ऐड करने से इसमें एक क्रीमीपन आता है जो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो आप किसी भी चीज़ के साथ इसे सर्व कर सकते हो और एक फेस्टिवल में भी इसे बना सकते हो। तो गाइस आज की रेसिपी आपको कैसी लगी एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। रेसिपी पसंद आई तो फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करिए। अगर हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ बेल आइकन ज़रूर दबा लें। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही यूनिक रेसिपी के साथ। Bye bye, thank you.